Hello friends, welcome to SBSV Academy. तो दोस्तों, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Consumer Electronics का लेसन नंबर एट। अभी तक हम लोगों ने लेसन नंबर सेवन तक पढ़ रखा है, तो आज हमारा ये आखिरी लेसन है Consumer Electronics का लेसन एट, जिसका नाम है विभिन्न प्रकार के घरेलू व्यावसायिक उपकरणों का परिचय। यानी इसमें हम लोग कई प्रकार के घरेलू या व्यावसायिक उपकरणों से परिचित होंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर हम लोग बात करते हैं परिचय की, यानी उसके इंट्रोडक्शन के बारे में, तो Consumer Electronics का तात्पर्य विभिन्न प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों से है जो कि विभिन्न घरेलू कार्यों तथा गैर व्यावसायिक कार्यों या व्यावसायिक कार्यों हेतु उपभोक्ताओं द्वारा यूज की जाती हैं, जैसे laptops, tablets, microwave oven, scanners, vacuum cleaner आदि। तो दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं माइक्रोवेव ओवन की। फूड वगैरह गर्म करने के लिए यूज किया जाने वाला इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है माइक्रोवेव ओवन। माइक्रोवेव ओवन एक वैद्युत ओवन होता है जो माइक्रोवेव आवृत्ति रेंज की वैद्युत तरंगों की सहायता से खाद्य पदार्थों को गर्म करने व पकाने का कार्य करता है। माइक्रोवेव ओवन खाद्य पदार्थों में माइक्रोवेव रेडिएशन पास करके उसको गर्म करता है। माइक्रोवेव ओवन्स में प्रयुक्त आवृत्ति लगभग 2.45 गीगाहर्ट्ज़ की होती है। जब खाद्य पदार्थों में माइक्रोवेव पास होती हैं तो खाद्य पदार्थों में वाटर, फैट तथा अन्य पदार्थ इन माइक्रोवेव से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं। यानी जब हमारे किसी खाद्य पदार्थ से माइक्रोवेव उससे गुजरती हैं तो जो हमारे पदार्थ होते हैं उसमें वाटर, फैट तथा अन्य पदार्थ इन माइक्रोवेव से एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेते हैं तथा इस प्रक्रिया को डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग कहा जाता है। एक माइक्रोवेव ओवन में निम्न कंपोनेंट होते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं एक माइक्रोवेव ओवन में कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं। माइक्रोवेव ऑसिलेशंस उत्पन्न करने हेतु मैग्नेट्रॉन तथा एक उच्च वोल्टेज पावर सोर्स जो कि मैग्नेट्रॉन को एनर्जी पास करता है। यानी माइक्रोवेव ओवन में ऑसिलेशंस उत्पन्न करने हेतु एक मैग्नेट्रॉन चाहिए तथा एक उच्च वोल्टेज पावर सोर्स जो कि मैग्नेट्रॉन को एनर्जी पास करता है, यानी जो मैग्नेट्रॉन को ड्राइव कर सके या उसको चला सके, एक ऐसा पावर सोर्स चाहिए। और कौन से कंपोनेंट लगे होते हैं? Metal cooking chamber, control panel, एक मैग्नेट्रॉन कंट्रोल सर्किट, यानी एक ऐसा कंट्रोल सर्किट होता है जो मैग्नेट्रॉन को कंट्रोल करता है। साल्ट वेव गाइड, एक साल्ट वेव गाइड लगा होता है जो वेव को गाइड करता है। अगला जो हमारा होम अप्लायंस है यूज होने वाला वो है फूड प्रोसेसर।
तो दोस्तों, फूड प्रोसेसर क्या करता है? फूड प्रोसेसर एक वैद्युत चलित युक्ति होती है जो भोज्य पदार्थों को काटने व मिश्रित करने संबंधित विभिन्न कार्य करती है। यह सामान्यतः रसोई घर में प्रयुक्त होने वाला उपकरण होता है जो कि भोजन को तैयार करने हेतु विभिन्न कार्य कर सकते हैं। फूड प्रोसेसर के बीच में एक इलेक्ट्रिक मोटर होती है जो कि वर्टिकल शाफ्ट का टर्न करती है। एक बाउल जो कि सामान्यतः पारदर्शी प्लास्टिक का बना होता है, शाफ्ट में फिट होता है। इस शाफ्ट से कटिंग ब्लेड्स भी अटैच्ड होते हैं जो कि बाउल के बॉटम में लगे होते हैं। दोस्तों, यह एक फूड प्रोसेसर का फिगर है। आप इसमें देख सकते हैं यहाँ पर ऑन ऑफ पल्सेस कंट्रोल्स हैं, यानी यहाँ पर स्विच वगैरह लगे हैं, आप इसको ऑन ऑफ कंट्रोल कर सकते हैं, आप उसकी स्पीड अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इधर एक बाउल लगा हुआ है ये वाला हमारा, और इधर मेटल ब्लेड लगी हुई है ये, और ब्लेड शाफ्ट ये हमारा यहाँ पर लगा हुआ है, और इधर फीड ट्यूब होता है, और इधर वर्क बाउल लीड होती हैं यहाँ पर हमारी, और फीड ट्यूब पुशर होता है ये हमारा, और इधर हमारा ये पुशर होता है। आप लोग इसको मिक्सी के नाम से जानते होंगे, जिसको इंग्लिश में फूड प्रोसेसर कहते हैं। ठीक है, हम लोग अपना कहने की भाषा में इसको मिक्सी कहते हैं। आइए थोड़ा हम लोग समझ लेते हैं फूड प्रोसेसर के ब्लॉक डायग्राम के बारे में। तो बेसिकली होता क्या है, फूड प्रोसेसर में मेन एक हमारा प्रोसेसर होता है और पावर सप्लाई होती है जो कि प्रोसेसर को, और इधर हमारा इनपुट इंटरफेस यानी इनपुट डिवाइसेस को, और तथा आउटपुट इंटरफेस इधर आउटपुट डिवाइसेस को दी जाती है। यानी पावर सप्लाई जो है मेन प्रोसेसर को चलाने के लिए चाहिए और आउटपुट इंटरफेस को भी पावर सप्लाई चाहिए। आउटपुट पर एलईडी जलाने के लिए जो भी अपना आउटपुट के काम है उसको करने के लिए पावर सप्लाई चाहिए, और इनपुट इंटरफेस के लिए भी चाहिए, कई सारे स्विच वगैरह और कंट्रोल सिस्टम जो भी होता है उसको पावर सप्लाई चाहिए। फिर क्या होता है, एक प्रोग्रामिंग हमारी डिवाइस होती है। प्रोग्रामिंग जो डिवाइस होती है वो हमारी प्रोसेसर से ही अटैच रहती है, और इधर कम्युनिकेशन इंटरफेस रहता है, यानी उससे हमारा प्रोसेसर से जिसका कम्युनिकेशन हो सके कि हमको मीडियम करना, लो करना, हाई करना है, जो भी है उसका कम्युनिकेशन हम प्रोसेसर से कर सकें। तो दोस्तों, ये हमारा फूड प्रोसेसर का ब्लॉक डायग्राम है। दोस्तों, अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं Consumer Electronics के, तो लिंक हमने उसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ये Consumer Electronics का लास्ट चैप्टर है। और दोस्तों, हमारे वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो अगले टॉपिक की अगर हम लोग बात करते हैं तो हमारा टॉपिक है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लॉक, यानी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लॉक क्या होता है। आप लोगों ने देखा होगा कि कार वगैरह में की से बटन दबाते हैं और उसका दरवाज़ा लॉक हो जाता है, तो वहाँ पर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लॉक लगा होता है। तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लॉक के बारे में समझ लेते हैं क्या होता है। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लॉक एक इलेक्ट्रॉनिक लॉकिंग युक्तियाँ होती हैं जो कि वैद्युत धारा द्वारा ऑपरेट होती हैं, यानी वो हमारे इलेक्ट्रिक करंट के थ्रू ऑपरेट की जाती हैं। जो इलेक्ट्रिक लॉक्स में लॉक को एक्टिवेट करने हैं तो मैग्नेट्स, सोलेनॉइड्स या मोटर्स को यूज किया जाता है। इनको एक स्विच की भांति यूज किया जाता है। यह लॉक्स सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। पहला हमारा होता है प्रिवेंटिव मैकेनिज्म बेस्ड और दूसरा जो होता है operation mechanism based. Electronic locks को खोलने या बंद करने हेतु ऑथेंटिकेशन मेथड का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक लॉक को ऑथेंटिकेट करने का सबसे सरल तरीका है कि इसको कीपैड की सहायता से पासवर्ड द्वारा ऑपरेट किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त कई अन्य विधियाँ भी होती हैं, जैसे कि security tokens, biometric, RFID. RFID क्या होती है? रेडियो फ्रिक्वेंसी पे काम करती है, रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। तो हमारी कौन-कौन सी विधियाँ होती हैं? Security token, biometric, RFID आदि। दोस्तों एडवांटेज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक लॉक के बारे में बात कर लेते हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक लॉक के क्या एडवांटेज है, इलेक्ट्रॉनिक लॉक ही क्यों हमारा चलन में आया। तो इसमें क्या होता है कि हमको कीज की आवश्यकता नहीं होती, तीव्र चालन होता है, यानी बहुत इसका फास्ट ऑपरेशन होता है। आप इनपुट दिए, एंटर किए, तुरंत आपको आउटपुट मिला। इनको रीप्रोग्राम किया जा सकता है, पिन चेंज की जा सकती है। घरों में परिवार के सदस्य यूज कर सकते हैं। चाबी के गुम होने की समस्या नहीं होती। होम, ऑफिस, स्कूल्स, कॉलेज के विभिन्न अनुप्रयोगों में यूज किए जा सकते हैं। दोस्तों अगले टॉपिक के बारे में बात करते हैं, वैक्यूम क्लीनर। दोस्तों वैक्यूम क्लीनर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग प्रत्येक वीडियोज में कमेंट ज़रूर करिए। आप लोग कमेंट करते हैं तो उससे हमको मोटिवेशन मिलता है, हम लोग और आपके लिए नई-नई वीडियोज और अच्छा-अच्छा कंटेंट बनाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों कमेंट करना ना भूलें। आपको हमारी वीडियोज कैसी लग रही हैं, पसंद आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, आप लोग अपनी राय ज़रूर दें। तो बात करते हैं वैक्यूम क्लीनर की। वैक्यूम क्लीनर एक वैद्युत युक्ति है जो कि फर्श की धूल सोखकर उसकी सफाई करने का कार्य करती है। वैक्यूम क्लीनर में धूल को एकत्रित करने हेतु एक डस्ट बैग या साइक्लोन लगा होता है तथा इस बैग में इकट्ठी हुई धूल को बाद में डिस्पोज किया जा सकता है, यानी उसको बाहर फेंका जा सकता है। कुछ वैक्यूम क्लीनर डस्ट के साथ-साथ तरल पदार्थों को भी एब्जॉर्ब कर सकते हैं। वैक्यूम क्लीनर का वैक्यूम सेक्शन वायु दाब में अंतर पर आधारित होता है। इसमें एक विद्युत मोटर द्वारा एक फ़ैन को ड्राइव किया जाता है, जिससे कि मशीन के अंदर प्रेशर कम हो जाता है। अतः एटमॉस्फेरिक प्रेशर कालीन से हवा को नोजल में पुश करता है, जिससे धूल बैग में जाकर इकट्ठी होने लगती है। तो ये हमारा वैक्यूम क्लीनर का इंट्रोडक्शन हो गया। अब बात करते हैं जीराक्स मशीन के बारे में। जीराक्स मशीन देखिए क्या होती है। दोस्तों, जीराक्स मशीन कुछ नहीं, जीराक्स मशीन एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो किसी इमेज की फोटोकॉपी निकालने का कार्य करती है। इस मशीन के ऊपर एक ग्लास होता है तथा जिस डॉक्यूमेंट की कॉपी करनी होती है उसे इस ग्लास के ऊपर रखा जाता है। अब नीचे से प्रकाश डालकर इस डॉक्यूमेंट को स्कैन किया जाता है। पहले तो डॉक्यूमेंट रख दिया जाएगा और उसके नीचे से प्रकाश डालकर उसको स्कैन किया जाएगा तथा यह लाइट डॉक्यूमेंट से रिफ्लेक्ट होकर नीचे ड्रम पर जाती है। लाइट केवल वहीं पर से रिफ्लेक्ट होती है जहाँ पर डॉक्यूमेंट में कुछ लिखा होता है, क्योंकि लाइट के साथ साथ ड्रम भी घूमता है, अतः ड्रम पर डॉक्यूमेंट का इलेक्ट्रोस्टैटिक पैटर्न तैयार हो जाता है। इस मशीन में टोनर भी होता है, जिसमें प्रिंट के लिए पाउडर भरा होता है। अतः सादा कागज़ मशीन में डालने पर ड्रम से इंक कागज़ पर चिपक जाती है तथा हीटर की मदद से इसका कागज़ पर परमानेंट चिपका दिया जाता है तथा यह कागज़ प्रिंट होकर मशीन के बाहर आ जाता है। तो ये हमारा जीराक्स मशीन का काम हो गया। अब हम लोग समझ लेते हैं स्कैनर क्या है। स्कैनर के इंट्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं। तो स्कैनर एक इनपुट युक्ति है जो इमेज या टेक्स्ट को, तो दोस्तों आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। ये तो पक्का है कि स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है, और आप लोग बताएँ कि इनपुट डिवाइसेस होती क्या हैं। तो स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है जो इमेज या टेक्स्ट को कंप्यूटर को ट्रांसफ़र करने हेतु प्रयुक्त की जाती हैं। यह एक प्रकार का कंप्यूटर हार्डवेयर है जो कि रिफ्लेक्ट लाइट का प्रयोग करके इमेज को कैप्चर करता है तथा उनको फाइल्स के रूप में ट्रांसलेट करता है, जिसे कंप्यूटर द्वारा रीड या डिस्प्ले किया जा सके। स्कैनर्स लो रेगुलेशन या हाई रेजोल्यूशन वर्जन में आते हैं तथा ब्लैक एंड व्हाइट या कलर में इमेज स्कैन करते हैं। स्कैनर जो होते हैं ब्लैक एंड व्हाइट में या कलर में भी इमेज को स्कैन कर सकते हैं। दोस्तों इसके कुछ की पॉइंट हैं। नंबर फर्स्ट, दोस्तों स्कैनर का आविष्कार रे कर्जवेल द्वारा किया गया। और जो दूसरा पॉइंट है हमारा, इनको टेक्स्ट या पिक्चर स्कैन करने हेतु यूज किया जाता है ताकि इनको कंप्यूटर में स्टोर किया जा सके। अगला पॉइंट जो है, स्कैनर विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे कि hand held scanner, flat bed scanner इत्यादि। तो दोस्तों, आज का जो हमारा Consumer Electronics का लेसन नंबर एट है, यहीं पर समाप्त होता है। सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel SBSV Academy को। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, और हाँ, आप लोग कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।